हेलो दोस्तों स्वागत एक और नए वीडियो में जैसे कि आप आप देख रहे हो हमारे पास है HP laser jet 255 प्रिंटर और 255 25 में क्या डिफ्रेंस होता है लगभग पार्ट सेम होते हैं बस logic card और यहां पर जो डुपलेक्सर यूनिट होता है वो यहां पर अवेलेबल नहीं होता है और नीचे डुपलेक्सर के साथ यह यहां पर अवेलेबल नहीं होता है उद्द आप देखोगे डिस्प्ले साइट में और डिस्प्ले कंट्रोल पानल नहीं होता बाग के सारे पार्ट लगबग सेम होते हैं ठीक है तो चलिए इस वीडियो में हम देखते हैं इसको कैसे हम अब उपन करेंगे और इसको कैसे डिक्वेर करेंगे तो डिस्प्ले वगहरा मैं भी लाइट नहीं आ रहा और कभी कबार यह हंग हो जाता और प्रिंटिंग के स्ट्क हो जाता ठीक है इस आप हम रिजॉल्व करेंगे और पावर सप्लाई चेक करेंगे और सर्विशिंग भी करेंगे इस printer का तो जल भी देखेंगे कैसे टीर डाउन करते हैं ज़र असंब्लिंग करेंगे और फ्यूजर रिपेर करके सर्विस करके हम उसे पैक करेंगे ठीक है सबसे पहले खोलने के लिए आपको करना क्या होता है आप बैक साइड से देखी तो इस साइड से यहां प आपको ऐसे लगा लेगना स्लेट ड्राइवर यहां पर ठीक है मैं आप लोग दिखाने को लिए इस बीजिय ने करना हो नहीं तो मेरे लिए और यहां पर प्रिए कि स्टेस होता है लफ साइड तब molar फेसे मेंनके लिए इस टाइब कर लिए परिंटर जिए व कुछ का परिंटर इस ये आपकर तीर much निकालेगा यह वाली जोए आपको निकुत ले न साथा नंसे झाल के और यह साइड में निकल जाता है तो इस इस स्टिश वाई देना ये पॉर नॉफ्वा शुव्च Th Informationen ये वैए जैब आपि इसको द्यान देना है और प्रिस्ट को साइड में रख लीजिए है pray आप इसके फ्यूजर के अंदर का एक ग्यार होता है उसको सभी से पैक नहीं करोगे लगाओगे नहीं तो क्या देखना होता है उस वीडियो में देखेंगे तो सबसे पहले इस प्रॉइंटर प्रॉलम क्या रहा है इस स्थीबा है नोट प्रॉरीण वह इस मरें डीलने यारा चाहिए देखिए एस साइड कंदी से नहीं आ रहा है forgiving इस पीजिए नहीं रीख कर दो को सब्सेंगे डेखो डिस्पले में कुछ तो इसमें हम क्या करेंगे सबसे पहले लोजी काड को चेंज करके देखेंगे ठीक है उसके बाद भी स्टिल सेम इश्यू है तो हम कंट्रोल पैनल को चेक करेंगे ठीक है तो कई बार कभी कभार आपने दब देखोगे तो यूजर कमा जहां पर विजिट करोगे क्लाइंट सा देख्टो ऑन साइट कोई ठीक है तो इस टूटेवलिए में आपको यही बताने वाला है मल्टी प्रॉल्म कर स्वल्विशन एक ही वीडियो में आपको मिलने वाला तो सबसे पहले आपको पूरा प्रिंटर खोलने की जुरत नहीं है आप इस तो देखिए यह बारी इससे को पहले इस आप लोगं के लिए इससे काम होता है लोग के लिए इंडुस्तरी में कैसे काम होता है IT company में कैसे काम करते हैं इस पे भी हम टूटरी बनाने वाले हैं तो देखिए ऐसे हमने control panel बाहर निकाल लिया अब इसका जो cable देखिए यहाँ पर cable connection होता है सब्सक्राइं निकाल लएगी यह जो यहाँ पर cable लगा होता है यह वाला हमने इसको निकाल लिया तो देखे इसमें छोटे से सुईच होते हैं यह देखिए तो यह 컨्ट्रोल पैनल काम डिस्पले आता है बट क्ट्रोल पामनें करता है कभी कबार यह जो केवल ७ूार्पका श्याति है तो भी डिस्पलम साय 一से में नहीं करका वह तो हम इसे कहन से सिंद्व समय देख्वली ह गभी के मॉंसटर जो ओ अमारा खताम यसीफ है तो मैं जो खोल के देख ले upfront होता है हमारा कि देखिए कि previous सिस्ट क्ष़शक ना कि ऑसानी से कि और इस टाइप से स्विच लगे वोते हैं ये माइफ्रोफाय इसको चेंज कर Fantastic पैट्रोल डालतीजीए अगर आपको ऐसे जुगार्ट सिस्टम चलाएं जाए पैक्ट्रोल डालतीज यह काम करने लगी आपको प्राणों आइशो यूज़ कर रहा हूं मैं यहां पर प्रोमोशन नहीं कर रहा हूं किसी पंपनी का लेकिन हम भी यूज़ करते हैं थोड़ा सा क्वालिटी वाइज और एक्स बजट वाइज छीग वता हुँँगा इसको लगा लेंगे इस प्रेकर लीजिए इसमें कोई शू नहीं है आपको ड्राइ करने के लिए तो आप एसमडी से शूप राइज कर सकता कुछ चोड़ दोगे तो ड्राइज हो जाए तो यह रहा कंट्रोल पैनल की बात क्या प्रॉलन आता है कंट्रोल पैनल में डीपली जानते इस वीडियो में वीडियो लंबी होगी लेकि इसमें इंफ लॉक होता है आपको क्या करना है दोनुन लॉक को साइड से ऐसे प्रेस करना ऐसे ठीक है तो यह बाहर आ जाएगा देखिए क्योंकि इसमें कागज लगा तो इसलिए यह नहीं आ रहा है मैनुली करना पड़ेगा ठीक है तो यह जो हमारा रोलर है खराब हो चुका डाइमे गर आपको कां चलाना जुगार करना तो इसको वास करके चला सकते हैं ठीक है तो यह हम रखते हैं साइड में फिलाल लगा आपको करना क्या हो गा होगा नीचे के तरफ में ऐसे लगा कैसnyt कर देना है ल purl लॉक होता है थूसाइड में यह हमने जान लिया रोलर को भी कैसे ल और यहां पर पेपर एरिया में जाम होता है तो यहां पर देखे करने होते खूल के और पेपर ट्रेज उने यह हैं ट्रेज के बाद करें तो देखे ट्रेल यह हमारा देखिए त्रेटू यह हमारा है ठीक है और इसमें हम दिखाएंगे आपको कि इसमें क्या प्रॉलर ना आते हैं देखिए यहां पे एक पीकप रोलर लगा ठीक है वीडियो में क्लियर नहीं आ रहा है तो एक बार वीडियो हम कंटिन्यू करते हैं दुबारा से